आइए बात करते हैं BS6 Hero Splendor ismart के बारे में। जैसे कि आप देख रहे हैं दोस्तों, इस गाड़ी की कीमत बढ़ गई है, यानी कि जब ये गाड़ी लॉन्च हुई थी उसके कंपेयर में यहाँ पर आपको कीमत बढ़ी हुई देखने को मिलेगी। क्योंकि आपको बता दें हीरो के स्प्लेंडर ismart जो 110 सीसी वाली गाड़ी थी BS6 में ये गाड़ी अवेलेबल है फ्यूल इंजेक्शन के साथ, इसकी कीमत 2200 रुपये तक बढ़ गई है। क्योंकि आपको बता दें कि ये गाड़ी जब लॉन्च हुई थी तो उस समय इस गाड़ी की एक्स शोरूम कीमत थी 64,900 रुपये। लेकिन अभी अगर हम बात करेंगे ड्रम ब्रेक वाली गाड़ी की कीमत के बारे में, इसकी आपको पड़ रही है एक शोरूम कीमत 67,100 रुपये। यानी कि जब ये गाड़ी लॉन्च हुई थी BS6 hero की स्प्लेंडर ismart, उसके कंपेयर में इस गाड़ी की 2200 रुपये तक बढ़ गई है। अब बताइए, एक तो खुद ही देश की कंडीशन ऐसी और कीमत ऐसी बढ़ती जा रही है, अब क्या किया जाए। लेकिन ये दोस्तों अभी हुई है केवल स्प्लेंडर ismart के साथ, लेकिन 4 मई के बाद से देखते हैं शोरूम खुलने के बाद से कितनी कीमत बढ़ती है, मैं आपको अपडेट कर दूंगा। तो यदि बहुत बड़ी खबर स्प्लेंडर ismart को लेकर, क्योंकि दोस्तों 2200 रुपये बहुत बड़ी रकम होती है, क्योंकि अगर इतने रुपये में आपको जो कई सारे फीचर भी ऐड हो जाते हैं अगर आप किसी और कंपनी की भी गाड़ी अगर आप परचेस करते हैं तो। इंजन आपको इसमें 113 सीसी की देखने को मिल जाती है, BS6 है, फ्यूल इंजेक्शन आपको देखने को मिलेगा। और ये जो कीमत आप देख रही है ड्रम ब्रेक वाली मॉडल की एक शोरूम कीमत। तो फिर से आपको बता दूं कि जब लॉन्च हुई थी कीमत थी 64,900 रुपये एक शोरूम कीमत।
हेलो दोस्तों, अगर आप कार और बाइक के बारे में सही न्यूज़ जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करते हुए आगे बढ़िए।
और अब इस गाड़ी के पड़ रही है ड्रम ब्रेक वाली मॉडल की एक शोरूम कीमत 67,100 रुपये, यानी कि आपको ऑन रोड कीमत में ही बदलाव देखने को मिलेगा, EMI में ही बदलाव देखने को मिलेगा। तो बहुत जल्द मैं आपको अपडेट कर दूंगा। तो इस वीडियो को शेयर करिएगा ताकि लोगों को पता चले, और लाइक कर दीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा ऐसे ही जानकारी वाले वीडियोस से हमेशा अपडेटेड रहने के लिए। Thanks for watching, stay tune with us.